जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Commerce Adda247 पर। मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट, बोले तो आपका बड़ा भाई आदित्य तिवारी आप सभी के सामने लेकर के आया है किताब फ्लेमिंगो का चैप्टर नंबर एक पोएट्री का है क्या, my mother at sixty six। प्यार मोहब्बत से भरा ये चैप्टर लिखा है हमारी पोएट, प्यारी सी पोएट कमला दास जी ने, और बहुत कुछ आपको इसमें जानने को मिलेगा। हालांकि आप काफी सारे उतार चढ़ावों को देख पाएंगे इस रिलेशनशिप में एक माँ और बेटी के। चलो करते हैं शुरुआत फटाफट से। तो सबसे पहले, जैसा कि हमारा रिवाज है, सबसे पहले हम जान लेते हैं हमारी ऑथर के बारे में, हमारी पोएट के बारे में कि पोएट कहां से क्या-क्या पढ़ करके आई हैं, कहां पर इनका जन्म हुआ, कब इनकी मृत्यु हुई, ये सब जानना जरूरी होता है। जब आप किसी की पोएम पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में कुछ तो जान लें, नाम जान लें, उनका जन्म मृत्यु जान लें, कहां पढ़ाई की जान लें, बस बहुत है। अगर जान सके कि भाई क्या काम करती थी तो और अच्छी बात है। करते हैं भाई इनके बारे में बात। तो कमला दास जी का जन्म हुआ था 1934 में और इनका देहांत हुआ 2009 में। और इनका जन्म हुआ था मालाबार, केरला में। She is recognized as one of the India's foremost poets, और इनकी पहचान है, रिकॉग्नाइज, ये पहचानी जाती हैं। कैसे पहचानी जाती हैं? भारत के कुछ अग्रणी पोएट्स में, भारत के कुछ अग्रणी कवियों में इनका नाम आता है। Her works are known for their originality. उनके जो काम है, जो उन्होंने किए हैं, वो किस लिए जाने जाते हैं बेटा? ओरिजिनलिटी के लिए जाने जाते हैं। अब मैं आपको एक चीज सिखाना चाहूंगा। आप सभी जानते हैं जो वर्क है एक नाउन है, वर्क एक नाउन है और ये वर्ब भी है। I am working यहां पर वर्ब है, और जब मैं बोलता हूं I have many work to do या I have much work to do, तो वर्क आप सभी को पता है जब नाउन के रूप में आता है तो वर्क एक कैसा नाउन है बेटा? आपको मैं बता दूं, वर्क एक अनकाउंटेबल नाउन है। थोड़ा सा और जानकारी दूंगा अभी, रुक जाओ। वर्क एक कैसा नाउन है? अनकाउंटेबल नाउन है। अब अगर आपने अनकाउंटेबल का नाम सुन लिया तो आपको पता है अनकाउंटेबल नाउन का कभी भी प्लूरल नहीं बनता। आपको पता है अनकाउंटेबल नाउन का कभी भी प्लूरल नहीं बनता। तो आपने तो अभी देखा she has did many works ऐसा करके कुछ लिखा हुआ है, तो यहां पर एस कैसे आ गया बेटा? ये जो वर्क्स है इसका मतलब ही अलग है, ये किसी का प्लूरल नहीं है। इस वर्क्स का मतलब ही होता है लिटरेरी वर्क्स, कुछ साहित्यिक रचनाएं जो कोई भी पोएट या कोई भी जो लेखक है अगर कुछ अपनी साहित्यिक रचनाएं करता है तो उसको हम बेटा वर्क्स ही बोलते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं गुड अपने आप में क्या है, एडजेक्टिव। अगर मैं बोले my son is a good boy, मेरा बच्चा बहुत ही अच्छा बच्चा है, गुड यहां पर एडजेक्टिव है। लेकिन जब मैं बोलता हूं गुड्स, तो इसका क्या मतलब, मेरा बच्चा बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, ऐसा तो नहीं हो जाता। इसका मतलब होता है बेटा सामान, आर्टिकल्स है ना, गुड्स यानी कि सामान, वस्तुएं। चलो इतना आप समझ गए कि यहां पर वर्क्स का मतलब अलग है। वर्क जब वर्ब के रूप में होती है तो सीधी सी बात है भाई सब्जेक्ट के बाद आ जाएगा, और जब खुद सब्जेक्ट बना बैठा होगा यानी कि नाउन है, और हम सभी को पता है ये एक अनकाउंटेबल नाउन है, अनकाउंटेबल नाउन का प्लूरल बन नहीं सकता, तो वर्क्स आया कैसे? तो ये दोनों अलग हैं। जैसे वुड का मतलब होता है लकड़ी, और लकड़ी कैसी है, अनकाउंटेबल, उसको तुम गिन नहीं सकते, अलग तरीके से देखना पड़ेगा। और वुड्स, वुड्स का मतलब हो जाता है जंगल, पड़ जाते हैं आगे और उसके लिए आना पड़ेगा पीछे। देखते हैं।
वो किस लिए जानी जाती है? अपनी ओरिजिनलिटी के लिए, अपनी सत्यनिष्ठा के लिए जानी जाती है। जो उनका काम में उनकी सच्चाई दिखती है ना, जितना ज्यादा ओरिजिनलिटी दिखती है वो कहीं नहीं दिखती। साथ ही साथ वर्सेटैलिटी, बोलते हैं ना वन मस्ट बी वर्सेटाइल, हर किसी को बहुमुखी प्रतिभाशाली होना चाहिए, वर्सेटाइल होना चाहिए। तो उसी तरीके वर्सेटालिटी है, वर्सेटैलिटी यानी कि कभी इस चीज पर लिख दिया कभी दूसरी चीज पर, यानी कि उनका जो लेखन है, जो लेखन शैली है वो एक रास्ते में नहीं चल रही, काफी ऐसे मोड़ मार करके चल रही है, मजेदार है, वर्सेटैलिटी है। And the indigenous flavour of the soil, और साथ ही साथ जो भारत की मिट्टी की सौंधी सौंधी महक आती है उनकी रचनाओं से। क्या इसका मतलब ये है? हाँ, भारत की मिट्टी की सौंधी सौंधी महक आना यानी कि देश से जुड़ी हुई रचनाएं हैं उनकी। आगे, Kamala Das has published many novels and short stories in English and Malayalam. आप सभी लोग जान सकते हैं कि उन्होंने English साथ ही साथ मलयालम में अपनी शॉर्ट स्टोरीज और नॉवेल्स लिखी। क्या अपने ही नाम से लिखी कमला दास? नहीं भाई, उनका नाम था माधवी कुट्टी। कृपया करके माधवी कुत्ती ना बोलें, गलत हो जाएगा, Madhavi Kutty. Pronunciation is very important, क्योंकि आप सभी जानते हो हिंदी भाषा में आप अगर के यू डबल टी वाई को अलग प्रोनाउंस कर रहे हैं तो बेटा गलत हो जाएगा, मतलब माधवी कुट्टी बोला जाएगा। In addition to 5 books of poetry, she is a sensitive writer who captures the complex subtle, क्या लिखा भाई, सब subtleties of human relationships in lyrical idiom. My Mother at 66 is an example. और ये काफी ज्यादा रिलेशनशिप्स के विषय में भी लिखती हैं और my mother at 66 उसी का एक प्यारा सा उदाहरण है। चलो आपको ले चलता हूं पोएम की ओर, और इससे पहले हम लोग पोएम के साथ चलें, मैं आपको बता दूं कि आप पोएम के साथ चलें, पोएम को दूर से ना देखें जैसे हेलीकॉप्टर में बैठ के पोएम देख रहे हैं, नहीं नहीं, पोएम के अंदर रहें, ठीक है ना। Try to be a part of this poem. शुरू करते हैं। अच्छा, यहां पर एक लड़की गाड़ी चला रही है और उसकी मम्मी उसके बगल में बैठी हुई है। अच्छा ठीक है। तो driving from my parents home to Cochin last Friday, है ना। मैं अपने पेरेंट्स के घर से कहां जा रही हूं बेटा? मैं अपने पेरेंट्स के घर से जा रही हूं कोचीन। कौन कह रहा है? कमला दास जी अपनी में बोल रही है भैया, खुद ही लिख रही है, यानी कि यहां पर नरेटर कौन है? खुद पोएट। पोएट यहां पर खुद ही नरेटर बनी हुई है। और ये क्या बता रही है? ये बता रही है driving from my parents home, ये अपने पेरेंट्स के घर से किधर की ओर जा रही है बेटा? कोचीन जा रही है, वो भी लास्ट फ्राइडे, है ना, पिछले फ्राइडे, पिछले शुक्रवार को मैं अपने पेरेंट्स के घर से कहां जा रही थी? मैं अपने पेरेंट्स के घर से जा रही थी कोचीन, कोचीन एयरपोर्ट। कोचीन कहां जा रही है बेटा? एयरपोर्ट। अभी आगे पता चलेगा आपको एयरपोर्ट में क्यों बोल रहा हूं, ठीक है ना। कोचीन एयरपोर्ट जा रही है, ठीक है भाई। I saw my mother beside me, मैंने अपनी मम्मी को देखा अपने बगल में। बिसाइड का मतलब होता है बेटा बगल में। अगर मेरे बगल में कोई खड़ा है और क्या भाई क्या हालचाल, तो he is standing beside me. आपको दिखेगा नहीं, मुझे भी नहीं दिख रहा है, लेकिन मान लेते हैं कोई खड़ा है, अब चले जाओ, गया, ठीक है। बिसाइड का मतलब होता है बगल में, है ना। She was, I saw my mother beside me, दूसरी वाली सीट में बैठी, पैसेंजर सीट में, मैं कार चला रही हूं यहां पर और मेरी मम्मी पैसेंजर सीट पर बैठी हुई है। आगे doze, doze open mouth, her face ashen like that of corpse and realised with pain. यहां तक की बात करते हैं, डोज का क्या मतलब है? डोज का मतलब होता है एक छोटी सी झपकी लेना, नैप ले रही है। क्या कर रही है? नैप ले रही है, गाड़ी में लेटी लेटी बैठी हुई नैप ले रही है। ओपन माउथ, उनका मुंह क्या हुआ है? खुला हुआ है।
ऐसी कुछ आवाजें शायद आ रही हो। ओपन माउथ बोला, ये नहीं बोला स्नोरिंग। स्नोरिंग का मतलब खर्राटे लेना, तो खर्राटे तो नहीं ले रहे हैं शायद। डोज, उनका चेहरा मुंह खुला हुआ है, है ना। डोज यानी कि वो क्या ले रही, नैप ले रही है, इस समय एकदम सोई हुई है। आप जानते हो बुजुर्ग लोग अक्सर गाड़ियों में सो जाते हैं। Dozed her face ashen like that. Ash का मतलब क्या होता है? ऐश का मतलब होता है बेटा राख। उनका चेहरा कैसा दिख रहा है? उनका चेहरा दिख रहा है राख की तरीके। किसकी राख की तरीके? ऑफ अ कॉप्स, एक लाश जैसे होती है ना, एक लाश जो होती है, एक डेड बॉडी जो होती है, उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा? कॉप्स। डेड बॉडी लिख दे रहे हैं तुम्हारे लिए सब कुछ। एक डेड बॉडी जो होती है उसी को हम क्या बोलते हैं बेटा? कॉप्स बोलते हैं। तो डेड बॉडी जो होती है उसको बोलते हैं कॉप्स। तो कॉप्स के किसकी तरीके बेटा? राख की तरीके, एक किसी लाश की राख की तरीके उनका चेहरा दिख रहा है, है ना। जब वो कैसे मुंह खोले हुए एकदम सोई हुई है, है ना, तो उनका चेहरा कैसा दिख रहा है? एकदम राख की तरीके किसी डेड बॉडी के। That she was as old and realised with pain. और मैंने क्या रियलाइज किया, मैंने क्या पाया, मैंने इस चीज को रियलाइज किया that she was as old as she looked, कि वो उतनी ही बूढ़ी है जितना वो लगती है। उनकी उम्र काफी ज्यादा हो गई होगी तो वो बुजुर्ग लगती हैं, काफी बूढ़ी लगती हैं। तो ये कह रही हैं क्या, कमला दास जी कह रही हैं कि वो उतनी ही बूढ़ी लग रही हैं जितनी बूढ़ी वो है। आगे क्या बोलती हैं, बट सून, लेकिन जल्दी ही, मैंने क्या किया, बट सून, लेकिन जल्दी ही, but soon put that thought away, लेकिन जल्दी से मैंने उस ख्याल को अपने दिमाग से हटा दिया। Put that thought away and looked out at young trees sprinting, और मैंने बाहर देखा। अब जब मैं गाड़ी चला रही हूं तो मैंने बाहर की तरफ देखा, यंग ट्रीज जो एकदम नए नए पेड़ हैं, क्या कर रहे हैं, स्प्रिंटिंग, क्या वो रन, दौड़ रहे हैं। स्प्रिंटिंग का मतलब क्या होता है? दौड़ना, तेज गति में दौड़ना। नहीं, ऐसा नहीं है बेटा। हमारी गाड़ी जब आगे जा रही है तो जो बगल में पेड़ होते हैं ऐसा लगता है पीछे छूट रहे हैं, बहुत तेजी से पीछे की ओर भाग रहे हैं। तो बस यही वाली फीलिंग है। तो यहां पर बेटा एक फिगर ऑफ स्पीच यूज हुई है, एक पोएटिक डिवाइस यूज हुआ है। आप लोग कमेंट में बताना, तब तक मैं बता देता हूं। ट्रीज स्प्रिंटिंग, ट्रीज जो है बेटा नॉन लिविंग है और स्प्रिंटिंग दौड़ रहे हैं, इसका मतलब यहां पर हो गया पर्सोनिफिकेशन। क्या हो गया मेरे बच्चे? पर्सोनिफिकेशन। हिंदी में जानोगे तो इसको बोलते हैं मानवीकरण अलंकार। कोई समस्या परेशानी नहीं है, बढ़िया। Put that thought away and looked out at young trees sprinting, the mercy, the merry children spilling out of their homes. मैंने बाहर देखा गाड़ी से, जब मैं ब-, चला रही हूँ अपनी बू, पो, पो, मैंने बाहर की तरफ देखा क्योंकि मम्मी की तरफ देखने पर वो ख्यालात आ रहा था कि मेरी मम्मी इतनी बुजुर्ग हो गई हैं, उनका चेहरा राख की तरीके दिख रहा है किसी डेड बॉडी के। तो मैंने इस ख्याल को अपने दिमाग से हटाया और मैंने बाहर की तरफ देखा और मैं क्या देख रही हूँ कि यंग ट्रीज, जो नए नए पेड़ हैं एकदम, है ना, छोटे छोटे पेड़ हैं, वो एकदम दौड़ लगा रहे हैं क्योंकि गाड़ी मेरी आगे जा रही तो पीछे चल रहे हैं, ऐसा लगा उनको, दौड़ लगा रहे हैं। और द मैरी, मैरी का मतलब शादी नहीं, M A double R Y शादी, और मैरी बोलते हैं ना मैरी क्रिसमस, यानी कि हैप्पी चिल्ड्रन, जो काफी ज्यादा जॉयस चिल्ड्रन है, जो खुशनुमा बच्चे हैं, वो क्या कर रहे हैं, spilling out of their house, यानी घर से बाहर निकल रहे हैं, spilling out of their homes but after the airport security check. पहले क्या हुआ भाई, मम्मी की तरफ देखा, दुख फील हुआ, अरे यार मम्मी देखो बुजुर्ग हो रही हैं, ऐसा ऐसा सीन है। तो उन्होंने क्या किया, उस तरफ ना देख करके बाहर देख रही ताकि उनके दिमाग से थॉट चले जाए।
थॉट्स चले गए, अब नए थॉट्स आ गए क्या? अब यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट भी है, एक तरफ मेरी मम्मी है जो इतनी ओल्ड हो चुकी हैं कि उनका चेहरा राख की तरीके दिख रहा है, ऑक्सीमोरॉन भी है यहाँ दूर से अगर देखोगे तो, और दूसरी तरफ दिख रहा है कि भैया यंग चिल्ड्रन, छोटे छोटे बच्चे बाहर निकल रहे हैं जो नए हैं, जो उल्लास से भरे हुए हैं, जिनका जीवन अभी बहुत लंबा लंबा है, है ना। ये जो मैरी चिल्ड्रन, खुशनुमा बच्चे बाहर निकल करके आ रहे हैं अपने घरों से। फिर क्या हुआ, but after the airport से सिक्योरिटी चेक, लेकिन जब एयरपोर्ट का सिक्योरिटी चेक हो गया, standing a few yards away, मैंने अपनी मम्मी को कुछ यार्ड्स अवे से देखा। मम्मी तो छोड़ने आई है भाई, ये तो जा रही है, तो मम्मी को जब कुछ यार्ड्स दूर से देखा तो क्या देखा भाई, I looked again at her, मैंने उनकी तरफ दोबारा देखा। वैन पेल, वैन वाली नहीं, वी ए एन वैन होती है, वो गाड़ी होती है। वैन का मतलब यहां पर क्या है, यहां पर वैन का मतलब है बेटा कलरलेस। यहां पर वैन का मतलब क्या है बेटा, कलरलेस, कलरलेस चेहरा, उनके चेहरे से एकदम रंग गायब है, बुजुर्ग, बुढ़ापा, और क्या होगा, पेल, पेल का मतलब उदासी है उनके चेहरे पर, थोड़ा सा पीलापन है, जो कमजोरी का पीलापन होता है। जब आपने देखा होगा कोई घर में बीमार हो जाता है उसका चेहरा थोड़ा सा पीला पीला सा हो जाता है, उसी को पेल बोल रहे हैं, थोड़ा सा उदास है, थोड़ा सा पीलापन है। मैंने दोबारा उनकी तरफ देखा, I looked at her again, मैंने उनकी तरफ दोबारा देखा और मैंने क्या पाया उनके चेहरे पर, उनके चेहरे पर रंगहीनता को पाया, उनके चेहरे पर एक उदासी को पाया, एक पीलेपन को पाया। बढ़ते हैं आगे, फिर क्या किया मैंने, as a late winter's moon, उनका चेहरा ऐसा कलरलेस हो गया था, ऐसा उदास, ऐसा, अ, सुनसान सा था जैसे लेट विंटर्स मून हो। जब सर्दियों के काफी दिन हो जाते हैं, सर्दियां एकदम अंत पर होती हैं, तो भैया जो मून होता है, जो चंद्रमा होता है, वो काफी धुंधला हो जाता है, काफी सारे बादल आ जाते हैं, वैसा धुंधला सा उनका चेहरा दिख रहा है। ये बताने की यहां पर कोशिश की जा रही है, उनका चेहरा काफी धुंधला सा दिख रहा है उनकी मम्मा का। And felt that old familiar ache, और एक यानी कि दर्द, वही वो पुराना दर्द मुझे याद आया, मेरे बचपन का डर, मेरे बचपन का डर, माई चाइल्डहुड फियर, और मुझे अपने बचपन का वो डर याद आ गया। क्या था इनके बचपन का डर? But all I said was see you soon अम्मा। बचपन का डर ये था, इससे हमें ये पता लग रहा है कि इन्होंने बचपने में भी कभी अपनी मम्मी को छोड़ दिया था, बचपने में भी कभी इनको अपनी मम्मी से दूर रहना पड़ा था, तो वही इनको दर्द सता रहा है कि अब आज फिर मैं मम्मी से दूर जा रही हूँ, शायद अपने काम पर जा रही हूँ कोचीन एयरपोर्ट, है ना, अपने घर जाने के लिए, शादीशुदा हूँ, कुछ नहीं पता, लेकिन दूर जा रही हूँ। तो इनको वही old familiar ache, old familiar यानी कि जाना पहचाना एक दर्द, अर्थ बोलते नहीं भैया, हेडेक हो रहा है, हेडेक माने सर दर्द, तो यहां पर फेमिलियर एक, वही पुराना दर्द, वही पुराना मेरा बचपन का डर, शायद इन्होंने बचपन में भी अपने मां से कुछ समय दूर बिताया होगा, तो वही पुराना डर मुझे सताने लगा। बट <coughs> अरे हमको बुढ़ापा आ गया, खांस रहे हैं हम तो। But all I said was, लेकिन मैंने क्या बोला, बट मैंने जितना भी बोला वो क्या बोला मैंने, सी यू सून अम्मा, अम्मा आपसे जल्दी ही मिलूंगी। अब चूंकि ये साउथ की हैं, केरला की हैं, तो सीधी सी बात है भैया अम्मा बोला जाता है वहां पर, जैसे कि मुसलमानों में अम्मी जान बोला जाता है, हिंदुओं में माँ बोलते हैं, मम्मी बोलते हैं, अब तो मम्मा आ गया है, मॉम आ गया है, कुछ भी बोल देते हैं भाई, ठीक है। तो अम्मा, सी यू सून अम्मा, मम्मी आपसे जल्दी ही मिलती हूँ। And all, all did I was, और मैंने जो किया, और मैंने सिर्फ और सिर्फ क्या किया, स्माइल स्माइल एंड स्माइल। अब यहां पर क्या आ गया बेटा, यहां पर आ गया एक तो रेपिटेशन।
एक तो आ गया बेटा रिपीटिशन और साथ ही साथ यहां पर आ गया एलिटरेशन। एलिटरेशन, ये दोनों के दोनों यहां पर लिटरेरी डिवाइस यूज हो गए, यानी कि पोएटिक डिवाइस यूज हो गए, ठीक है। फिगर ऑफ स्पीच कहां पर बेटा? स्माइल, स्माइल एंड स्माइल। मैंने क्या किया? सिर्फ मुस्कुराई, मुस्कुराई और मुस्कुराई। हर एक मुस्कान का अलग अलग मतलब है। एक मुस्कान में उनको दर्द महसूस हो रहा है कि मैं मम्मा से दूर जा रही हूं, एक मुस्कान में होप है कि मैं दोबारा मम्मा से मिलूंगी, और एक मुस्कान में अपना ये सारा दर्द, ये सब कुछ छुपा करके मम्मी को दिखाना है कि मैं खुश हूं, मैं ठीक हूं। ये तीन स्माइल इसलिए बोली गई, स्माइल, स्माइल एंड स्माइल। यहां पर ये चैप्टर एंड हो जाता है। सबसे छोटा चैप्टर है बेटा हमारा चैप्टर नंबर वन, बस इतना सा ही है। यहां पर मैंने आपको बता दिया ये पोएटिक डिवाइस, रिपीटिशन और एलिट्रेशन यहां पर यूज हुआ है, और पीछे आपका इस जगह पर फ्रीज स्प्रिंटिंग में पर्सोनिफिकेशन यूज हुआ है, ठीक है ना। अगर कहीं पर एज, सो या लाइक आ जाता तो हम बोल देते बेटा कि यहां पर सिमिली यूज हुआ है, ठीक है। ऐसे ही चैप्टर्स पढ़ते पढ़ते हम लोग देखते रहेंगे जो भी पोएटिक डिवाइस होंगे, ठीक है ना। तो इस वीडियो को अगर आपको पसंद किया है तो जरूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइब करने से और इस घंटी को दबाने से आपके पास नोटिफिकेशन आता है और ये बहुत ही जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है भैया, बहुत ही जरूरी है, ठीक है। लाइक करते रहो भैया, लाइक तुम करते नहीं हो, शर्मा जाते हो, तुम्हारे अंगूठों में दर्द है, दर्द को सही करो, अंगूठा दबाओ और जाकर के लाइक करो। शेयर करना कतई ना भूलना अपने दोस्तों को, जितने तुम्हारे इलेवंथ के, ट्वेल्थ के, वैसे ट्वेल्थ के है ना, तो ट्वेल्थ के दोस्त हैं उन सभी को शेयर कर डालो, इलेवंथ वालों को भी शेयर कर डालो, दोस्त दोस्त बना रखी है उसको भी शेयर कर दो, है ना, वो भी कहीं अरे पढ़ाई में ध्यान लग रहा है क्या हमारे वाले का, ठीक है ना। तो शेयर करो भैया, खुश रहो। मम्मी पापा को भी शेयर कर दो, वो भी जानेंगे कि अच्छा बच्चा पढ़ रहा है आजकल, पढ़ाई की शेयर कर रहा है, ठीक है। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, आपने यहाँ तक मन लगा करके पढ़ाई करी। बस अपने आप को उज्जवल भविष्य के लिए अपनी कामना करते रहो, मेहनत करते रहो, अपने शरीर का ध्यान रखो, अपना ध्यान रखो, रनिंग करो, खेलो कूदो, सब कुछ करो जो भी तुम्हारे लिए जरूरी है। तुम्हारा शरीर भी फिट रहे और तुम्हारा दिमाग भी फिट रहे और तुम्हारे इमोशंस भी फिट रहे, ताकि तुम लोगों से प्यार मोहब्बत से बात कर सको। झुकना सीखो, माफ करना सीखो, माफी मांगना सीखो, यही सब है जिंदगी, है ना। अपनी मम्मी से प्यार से रहो, कम से कम लोग तरस रहे हैं मम्मी के पास होने के लिए, आपके पास अगर मम्मी है तो रिस्पेक्ट हर, ठीक है ना। चैप्टर को देखने के बाद थोड़ा मम्मी से एक दो प्यार की बातें जरूर बोलना, एक बार आई लव यू जरूर बोल करके आना, ठीक है ना। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, स्टे ब्लेस्ड बच्चों।